Hello guys, hello hello hello, what's up, क्या हाल चाल है सबके? आई होप कि यार सब लोग अच्छे होंगे। This is your NV sir and let us get started. ठीक है, आज हम करने वाले हैं ellipse and hyperbola. ठीक है, तो अब देखो मतलब अपना नया सिलेबस आ चुका है। नए सिलेबस के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे पहली बार करने जा रहे हैं ellipse and hyperbola on YouTube. ठीक है, पहली बार है ये कि भाई नए सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ellipse and hyperbola पूरा का पूरा आ, मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। ठीक है, तो डेफिनेटली स्टार्ट करेंगे। वैसे तो देखो मतलब ये जो चैप्टर्स है ना, इनको इतना छोटा कर दिया, मतलब अगर हमें पता होता ना कि सिलेबस रिड्यूस होने वाला है तो मैं पैराबोला के साथ साथ ही इसको पढ़ा देता। <laughs> ठीक है, इतना छोटा हो गया है, मतलब टेंजेंट आपका डिलीट हो गया है, नॉर्मल आपका डिलीट हो गया है। अब टेंजेंट डिलीट हो गया तो डायरेक्टर सर्कल वो सब डिलीटेड है, है ना। Common tangent, tangent normal basically गया, तो there is no tangent, there is no normal, there is no director circle. अब कुल मिला जुला के मतलब बेसिक क्वेश्चन ही आएंगे। बेसिक्स ऑफ ellipse आपको पता होना चाहिए और बेसिक्स ऑफ हाइपरबोला, है ना, मतलब ellipse की इक्वेशन क्या होती है, उसकी कुंडली basically, length of latus rectum, focus, directrix, vertex, तो ये वाले क्वेश्चन यहाँ पे आने के भर भर के चांसेस है। ठीक है, तो डेफिनेटली स्टार्ट करेंगे। <clears throat> मैक्सिमम तो चैप्टर आपका डिलीट ही हो गया है, बट हाँ जो रिमेनिंग छोटा सा पोर्शन है उसको भी फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं, सो that अपनी जो JEE Brief की सीरीज है, है ना, वो अपने आप में कंप्लीट रहे। यहाँ पे आपको हर एक चैप्टर का है ना डिटेल में डिस्कशन देखने को मिल रहा है। ठीक है, एक बार मुझे फटाफट कंफर्म कर देना, आवाज आ रही है? पैराबोला और ellipse में क्या डिफरेंस है सर? वो अभी सब कुछ डिस्कस करेंगे, एक एक करके डिस्कस करेंगे। ठीक है, दोनों मतलब कर्व ही अलग है, पैराबोला पैराबोला होता है, ellipse का डायग्राम ही डिफरेंट है, तो ऑब्वियसली जब डायग्राम डिफरेंट है तो सब कुछ डिफरेंट आएगा ना, वर्टेक्स अलग आएगा, फोकस अलग आएगा, डायरेक्ट्रिक्स अलग आएगी। जैसे आप बोलो सर्कल और ट्राइंगल में क्या डिफरेंस है, <laughs> ठीक है, इसका आंसर बताओ क्या डिफरेंस है सर्कल और ट्राइंगल में? वही डिफरेंस है पैराबोला और ellipse और हाइपरबोला में। डायग्राम ही अलग है तो सब डायग्राम अलग है तो सारी प्रॉपर्टीज भी अलग होगी, ऑब्वियसली बात है। ठीक है, तो एक एक करके डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं, है ना। वैसे तो छोटे छोटे चैप्टर्स है, बट हाँ इसको फटाफट कवर कर लेते हैं, सो that JEE Brief के अंदर हमारे जो और चार और चार नंबर है, है ना, वो भी पक्के हुए। मतलब ellipse और हाइपरबोला को मिला के या तो एक क्वेश्चन आएगा चार नंबर का, या हो सकता है कि मैक्सिमम तो चलो चार ही नंबर का आप मान के चलो, मतलब उससे ज्यादा एक्सपेक्टेड भी नहीं है। ठीक है, आप चार नंबर का ही मान के चलो। और जनरली आजकल जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, अगर आप जैसे 2023 के पीवाईक्यूज भी देखोगे तो जनरली ऐसा देखा गया है कि ellipse और hyperbola को मिक्स करके ही सवाल आते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे हम दोनों ही चैप्टर्स को साथ में ही करेंगे, सो uh, दैट जितने भी आपके मिक्स वाले सवाल होते हैं ना उसको भी हम यहाँ पे अच्छे से डिस्कस करेंगे, है ना। जैसे आपको बोल देता है कि hyperbola का जो फोकस है वो ellipse के ऊपर लाई कर रहा है, कभी-कभी ऐसा बोल देता है कि ellipse का जो फोकस है वही hyperbola का फोकस है। कभी ऐसे क्वेश्चन भी आपने देखे होंगे जहां पे आपको बोलता है कि जो ellipse की एसेंट्रिसिटी है वो hyperbola की एसेंट्रिसिटी का रेसिप्रोकल है। तो ऐसे काफी सारे मिक्स क्वेश्चन आते हैं जहां पे ellipse और hyperbola को यहाँ पे मिक्स किया जाएगा, ठीक है। यस, ठीक है, हाँ, तो स्टार्ट करते हैं। Yes, good evening, good evening all of you, ठीक है। तो चालू करते हैं ellipse एंड hyperbola, एक एक करके सारी चीजें पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है ellipse की, जैसे पैराबोला की हमने पढ़ी थी ना y square equal to four a x, similarly ellipse की स्टैंडर्ड इक्वेशन ये होती है, है ना। ellipse की जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है that is this, x square upon a square y square upon, ये तो मेरे ख्याल से सबको पता ही होगा अगर आपने थोड़ा बहुत भी मतलब एनसीईआरटी लेवल का भी पढ़ा है तो इक्वेशन ऑफ ellipse ये तो सबको पता होता है। अब लेकिन ellipse के अंदर ना देखो आपको दो टाइप के ellipse पढ़ना है, एक है हॉरिजॉन्टल ellipse, इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल ellipse, हॉरिजॉन्टल डायग्राम है, और एक है वर्टिकल ellipse. अब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल की जो इक्वेशन होती है वो सेम होती है, मतलब यही इक्वेशन है इसकी भी और यही इक्वेशन है उसकी भी, इक्वेशन सेम होती है। तो यहाँ पे सर हम पहचानेंगे कैसे कि हॉरिजॉन्टल वाला आया है एग्जाम में कि वर्टिकल वाला आया है, तो पहचान मतलब पहचानते कैसे है, तो वो इससे पहचानते। अगर a ग्रेटर देन b है तो तो आपको हॉरिजॉन्टल ellipse मिलेगा, लेकिन अगर b ग्रेटर देन a है तो आपको ऐसा वर्टिकल ellipse मिलेगा। मतलब ये वाला जो है दिस इज हॉरिजॉन्टल ellipse, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल है और ये वर्टिकल है, चमक गया, ये आपका वर्टिकल ellipse है। अब इसकी पूरी कुंडली है ना हम निकालेंगे, मतलब इसका सेंटर क्या होता है, ये फोकस यहाँ पे कहीं पे आएगा, इसको वर्टेक्स बोलते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स आएगी, एक ऑक्सिलरी सर्कल आएगा, तो वो सारे टर्म्स, डेफिनेशंस, उनकी इक्वेशंस, ये सारी चीजें, जैसे लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम क्या होता है, उसकी लेंथ कितनी होती है, है ना, एक्सट्रीमिटीज ऑफ लेटस रेक्टम क्या होते हैं, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहां तक समझ में आया, स्टैंडर्ड इक्वेशन दोनों की सेम होती है, इसकी इक्वेशन भी यही है, x square by a square plus y square by b square equal to one. अगर ए ग्रेटर देन बी है तो आपको हॉरिजॉन्टल ellipse मिलेगा, अगर ए ग्रेटर देन बी है तो हॉरिजॉन्टल, और अगर ए लेस देन बी है तो वर्टिकल, सिंपल सी बात, ठीक है। अब देखो यहां पे जैसे सबसे पहले तो हॉरिजॉन्टल की बात करते हैं। हॉरिजॉन्टल में ये वाला जो पॉइंट होता है ना, इसको बोला जाता है centre, this is the centre. Centre basically यहाँ पे जीरो कॉमा जीरो है, इसको बोलते हैं सेंटर ऑफ द ellipse. इतना तो समझ में आया। ये जो बड़ी वाली एक्सिस है ना, बड़ी वाली एक्सिस है और एक छोटी वाली एक्सिस है। एक्सिस मतलब एक ऐसी लाइन जो इलिप्स को हाफ हाफ में डिवाइड करे, आधा ऊपर है आधा नीचे है, इसको एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी बोला जाता है। सिमेट्री क्योंकि मिरर इमेज है, देखो ऊपर जैसा ग्राफ है वैसा ही नीचे भी है। पैराबोला में भी हमने पढ़ा था ना एक्सिस ऑफ सिमेट्री, या उसको बोलते हैं एक्सिस ऑफ पैराबोला भी बोलते हैं। तो सिमिलरली ये जो बड़ी वाली एक्सिस है उसको बोला जाता है मेजर एक्सिस। क्या बोला जाता है? इसका नाम है मेजर एक्सिस। और ये जो छोटी वाली एक्सिस है इसको बोला जाता है माइनर एक्सिस। क्या नाम है? छोटी है इसलिए माइनर एक्सिस। तो ये मेजर एक्सिस और ये माइनर एक्सिस। हॉरिजॉन्टल की कहानी आप समझते जाओ, ठीक है। यहां पे कहीं ना कहीं फोकस आएगा, एक फोकस यहां पे आएगा और एक फोकस यहां पे आएगा। ये S1, ये S2, ये चमका। ये वाला जो फोकस है this is A E comma zero और इसके कोऑर्डिनेट्स होता है minus A E comma zero. अब यहाँ पे ई क्या है? ई इज द एसेंट्रिसिटी, और ए क्या है? तो ए आपको यहां से मिलेगा ना, जो आपको इक्वेशन गिवन होगा क्वेश्चन में, तो आप यहां से ए निकाल लो और एसेंट्रिसिटी निकाल लो। एसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला वो सब हम डिस्कस करेंगे कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो ये होता है ए ई कॉमा जीरो और ये होता है minus A E comma zero. ये वाला जो पॉइंट है इसको बोलते हैं वर्टेक्स। एक वर्टेक्स यहाँ पे है और एक वर्टेक्स यहाँ पे है, तो वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स होते हैं ए कॉमा जीरो और दूसरा वाला जो वर्टेक्स है वो ऑब्वियसली वो है माइनस ए कॉमा जीरो, ठीक है। तो दो वर्टेक्स है, दो फोकस है, एक सेंटर है, ये वाली मेजर एक्सिस और ये वाली माइनर एक्सिस। चमक गया। जो लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस है ना वो है टू ए। ये जो लेंथ होती है ना इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक, इसको बोलते हैं लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस। तो ये वाली ए है और इधर भी है, A plus A two A हो जाएगा ना टोटल। तो ये जो टोटल लेंथ है वो कितनी आएगी, टू ए। तो इसीलिए अगर आपसे कोई पूछेगा कि find out the length of major axis, length of major axis होता है टू ए। कभी कभी आपसे पूछता है find out the length of semi major axis, तो सेमी मेजर एक्सिस मतलब मेजर एक्सिस का आधा, जैसे सेमी सर्कल तो आधा सर्कल, समझ गए ना। तो semi major axis is A, length of the semi major axis हो जाएगा A. Similarly length of minor axis होता है टू बी, ये वाली जो लेंथ होती है ना ये बी होती है और नीचे वाली भी बी, तो टोटल कितना हो गया two B. This is the length of minor axis. अगर आपसे कोई पूछेगा कि length of semi minor axis, तो सेमी माइनर एक्सिस हो जाएगा खाली बी, आधा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको पता। सिमिलरली जैसे वर्टिकल की बात करें तो सेंटर क्या है, सेंटर तो जीरो कॉमा जीरो ही है। यहां पे फोकस आएगा, एक फोकस यहां पे आएगा, एक फोकस यहां पे आएगा। ये फोकस के कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, तो यहां से यहां अगर आपको जाना है ना तो बस आप एक शॉर्टकट याद कर लो। शॉर्टकट ये है कि ए और बी को स्वैप कर दो, एक्स और वाई को भी स्वैप कर दो। क्या करना है, ए और बी को स्वैप कर दो। अगर आपको हॉरिजॉन्टल की सारी चीजें याद हो गई तो वर्टिकल ऑटोमेटिकली फ्री आएगा। मतलब जैसे यहां पे फोकस क्या है, ए ई कॉमा जीरो, यहाँ पे वाई का वैल्यू जीरो है ना, अगर यहाँ पे वाई का वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू जीरो आएगा, और यहाँ पे ए ई है तो ए को रिप्लेस करेंगे बी के साथ, है ना, तो जीरो कॉमा बी ई आएगा, दिस इज द फोकस. और सिमिलरली ये हो जाएगा zero comma minus B E.
समझ गया ना? तो जीरो कॉमा बी ई और zero comma minus B E आपका आ जाएगा फोकस। सिमिलरली वर्टेक्स, वर्टेक्स यहाँ पे क्या है, ए कॉमा जीरो है, तो ये हो जाएगा जीरो कॉमा बी, ये हो जाएगा जीरो कॉमा माइनस बी। चमक गया ना? तो ये सारी चीजें हम बता सकते हैं। इवन डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स कहाँ पे आएगी, एक डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी और एक डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी। डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होती है इलिप्स के केस में? डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन, ये, ये जो लाइन है ना, ये डायरेक्ट्रिक्स है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट्रिक्स, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डायरेक्ट्रिक्स। इसकी इक्वेशन होती है x equal to A by E, और ये वाली जो लाइन है इसकी इक्वेशन क्या है, x equal to minus A by E. तो सिंपल, राइट। एक काम करते हैं, एक टेबल बना लेते हैं, अदरवाइज आप ये सब भूल जाओगे, ठीक है। और वैसे भी आपका जो सिलेबस है उसमें से टेंजेंट, नॉर्मल, ये सब डिलीट हो चुका है, तो अब सवाल यहीं से आएगा आपको। Length of major axis, length of minor axis, equation of ellipse, है ना, horizontal, vertical, eccentricity, length of latus rectum, है ना, distance between foci, distance between directrix and foci, यही सब सवाल आएँगे। तो अल्टीमेटली ये सब आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि यहीं से सवाल आना है, अब तो कुछ और बचा ही नहीं है, <laughs> ठीक है। तो सवाल यहीं से आएगा, तो ऑब्वियसली इसकी एक कुंडली बना लो और ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक एक चीज हम यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले हॉरिजॉन्टल अगर कोई इलिप्स है तो उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है? स्टैंडर्ड इक्वेशन तो दोनों की सेम ही होती है ना, x square by A square, Y square by B square equal to one. बस हॉरिजॉन्टल में ए ग्रेटर देन बी होगा और वर्टिकल की भी सेम होती है, इक्वेशन तो सेम ही होती है, बस यहाँ पे ये है कि ए छोटा होगा बी बड़ा होगा, right, A less than B होगा। अगर किसी भी एलिप्स में ए लेस देन बी है तो मतलब वो वर्टिकल बनेगा उसका डायग्राम, और अगर ए बड़ा है बी छोटा है तो हॉरिजॉन्टल बनेगा, सिंपल, राइट। सेंटर क्या है, दोनों का सेंटर है जीरो कॉमा जीरो, राइट। दोनों का जो सेंटर है वो तो ओरिजिन है। यहाँ पे भी आप डायग्राम में देखो ये सेंटर है, उधर भी वो सेंटर है जीरो कॉमा जीरो, चमक गया ना। और आगे बढ़ते हैं, length of major axis, horizontal के केस में length of major axis two A और length of minor axis two B. तो हॉरिजॉन्टल के केस में लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस कितना है, टू ए, और लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस तो वो टू बी। और अगर मुझे यहां से यहां जाना है तो ए और बी को स्वैप कर दो, एक्स और वाई को स्वैप कर दो, तो ए की जगह बी आ जाएगा, है ना, और यहाँ पे बी की जगह ए आ जाएगा। वर्टिकल में देखो ना, वैसे भी आप देखोगे तो ये मेजर एक्सिस है, this is the major axis, this is the minor axis. तो माइनर एक्सिस का लेंथ है टू ए और मेजर एक्सिस का लेंथ है टू बी, है ना, क्योंकि ये डिस्टेंस ये जीरो कॉमा बी है और ये जीरो कॉमा माइनस बी है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा टू बी, चमक गया ना। तो मेजर एक्सिस टू बी है वहां पे और माइनर एक्सिस है टू ए, चमक गया। तो ए और बी को स्वैप कर दो, मतलब बेसिकली। वर्टिसेस, इसके वर्टेक्स, एक वर्टेक्स है ए कॉमा जीरो और एक वर्टेक्स है माइनस ए कॉमा जीरो, मतलब इसके वर्टेक्स है plus minus a comma zero, दो वर्टेक्स आएंगे। सिमिलरली यहाँ पे zero comma plus minus b. देखो ए और बी को स्वैप कर दिया, एक्स और वाई को भी स्वैप कर दिया। पहले देखो वाई का वैल्यू जीरो है, अब यहाँ पे एक्स का वैल्यू जीरो है, तो एक्स और वाई को भी स्वैप करना है, ए और बी को भी स्वैप करना है, ठीक है। फोकाई, फोकाई होता है plus minus a comma zero, इसके फोकाई, इसके foci zero comma plus minus b, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल का सवाल आएगा तो हॉरिजॉन्टल के ही फॉर्मूले लगाने हैं। वर्टिकल का इसमें सबसे मतलब मोस्ट कॉमन मिस्टेक जो है, जो मैंने देखा है, वो यही है कि मतलब आपको पूछा होगा वर्टिकल और आप हॉरिजॉन्टल के फॉर्मूले लगा के आ जाओगे, <laughs> ठीक है, और वो ऑप्शन में भी होता है और आप टिक भी कर दोगे और वहीं पे बस मतलब एनटीए वाले खुश हो रहे होंगे कि चलो किसी को तो फंसाया, <laughs> ठीक है। तो उनका तो ऑब्जेक्टिव ही यही है, आप ध्यान से करना थोड़ा सा, नहीं तो फंसाएंगे आपको। अगर वर्टिकल का सवाल है वर्टिकल के फॉर्मूले लगाना, ये सारी चीजें। हॉरिजॉन्टल का सवाल है हॉरिजॉन्टल की चीजें लगाना। तो सबसे पहले चेक कर लेना कि ए बड़ा है कि बी बड़ा है। अगर ए बड़ा होगा तभी हॉरिजॉन्टल आएगा और बी बड़ा है तो <coughs> तो वर्टिकल आएगा, ठीक है। अच्छा, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, तो यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन है x equal to plus minus a by e, तो वहां पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा y equal to plus minus b by e, ठीक है। x और y को स्वैप कर दिया, a और b को स्वैप कर दिया। और आगे बढ़ते हैं। अब रिलेशन, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको हम बोलते हैं पॉकेट वाली इक्वेशन, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, ये है पॉकेट वाली इक्वेशन, मतलब एक इक्वेशन तो हमारे पॉकेट में ही है। आपको दो इक्वेशन दे देंगे और तीसरी इक्वेशन ये है, और बोलेंगे कि ए बी और ई निकालो, ए और बी और ई मतलब एसेंट्रिसिटी, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल इलिप्स के केस में जो आपका बी स्क्वायर होता है, बी स्क्वायर होता है a square into one minus e square, लेकिन वर्टिकल में आपको पता ही है कि ए और बी को स्वैप कर दो, तो यहां पे ए स्क्वायर होता है b square into one minus e square, ठीक है। तो ये बेसिकली जो रिलेशन है ए बी और ई के बीच में वो भी चेंज हो जाता है। वर्टिकल के केस में एसेंट्रिसिटी निकालनी है तो ये वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। अगेन गलती वही करोगे आप एग्जाम में, ये वाला लगा के आ जाओगे, ठीक है। तो ये गलती मत करना, <laughs> राइट। अगर हॉरिजॉन्टल पूछा जाए तो ये फॉर्मूला लगा के एसेंट्रिसिटी आएगा, और वर्टिकल के केस में वो लगेगा a square equal to b square into one minus e square. Extremities of latus rectum, अच्छा पहले ये बता दो length of latus rectum. Latus rectum क्या होता है? Latus rectum is nothing but it is a chord which is passing through focus and perpendicular to major axis. ये वैसा ही होता है जैसे पैराबोला में भी हमने पढ़ा था ना कि एक ऐसा कॉर्ड है जो एक्सिस के परपेंडिकुलर है और फोकस से पास करे, तो दिस इज लेटस रेक्टम, ये लेटस रेक्टम है। और सिमिलरली एक लेटस रेक्टम यहां पे भी आएगा, ठीक है, ये दूसरा, ये एल डैश आर डैश आप ऐसे कर दो। तो इलिप्स के केस में आपको लेटस रेक्टम दो मिलेंगे, ये दोनों परपेंडिकुलर है मेजर एक्सिस के।
And it is passing through focus, ठीक है। तो लेंथ ऑफ, इसका लेंथ कितना होता है, तो अगर आप इसका लेंथ अगेन डेरिवेशन में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, आप सीधा सीधा याद करना, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम जो है वो डायरेक्टली आप याद करो, ये होता है two B square by A, लेकिन ये हॉरिजॉन्टल के केस में होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा two A square by B, उल्टा हो जाएगा, ए की जगह बी और बी की जगह ए, सिंपल। तो ये फॉर्मूला आपको, अच्छा ये यहाँ पे आएगा, right, length of latus rectum है ये, तो लेंथ में लिख लो आप, this is two B square by A, length of latus rectum, और ये है two A square by B. अच्छा, extremities of latus rectum, extremities मतलब एंड पॉइंट्स, कि ये पॉइंट कितना आएगा, ये पॉइंट, इसके कोऑर्डिनेट्स, इसके कोऑर्डिनेट्स, इसके कोऑर्डिनेट, इन सब के कोऑर्डिनेट्स। तो जैसे यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट तो सेम रहेगा ना, जो फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट है वो है ए ई, तो इसका भी ए ई आएगा और इसका भी ए ई आएगा। एक्स कोऑर्डिनेट तो सेम रहेगा क्योंकि ये वर्टिकल लाइन है, तो सिंस ये वर्टिकल लाइन है तो सबका एक्स कोऑर्डिनेट देखो ए ई, ए ई और ये भी ए ई। अब लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना है, B square, two B square by A, तो ऊपर जाना पड़ेगा बी स्क्वायर बाई ए और नीचे भी जाना पड़ेगा बी स्क्वायर बाई ए, क्योंकि तभी तो टोटल आएगा two B square by A. तो इसीलिए इसका वाई कोऑर्डिनेट है बी स्क्वायर बाई ए और नीचे है minus B square by A. Similarly इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, यहाँ पे माइनस ए ई आएगा, है ना, इधर भी माइनस ए ई आएगा, ऊपर वाला बी स्क्वायर बाई ए और नीचे वाला minus B square by A. मतलब कुल मिला जुला के एक्सट्रीमिटी सारी की सारी आप निकाल सकते हो। अगर आपसे पूछेंगे कि find out the extremities of latus rectum, मतलब end points, end points of latus rectum, तो वो क्या होते हैं, वो होता है प्लस माइनस ए ई और plus minus B square by A. तो चारों आ जाएंगे, है ना, एक बार प्लस प्लस ले लो, एक बार प्लस माइनस, एक बार माइनस प्लस और एक बार माइनस माइनस, तो चारों ही आ जाएंगे और चारों चार अलग अलग क्वाड्रेंट्स में है, ठीक है। आप यहाँ पे देखो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट, तो चारों आ जाएंगे, ठीक है। ये चारों के चारों आप निकाल सकते हो। अच्छा, अगर वहां पे निकालना है तो, तो यहाँ पे क्या आएगा, तो ए और बी को स्वैप कर दो, एक्स और वाई को स्वैप कर दो। जैसे यहाँ पे ए ई है तो यहाँ पे बी ई आ जाएगा, है ना, प्लस माइनस, और ये जो ए ई है ये बी ई हो जाएगा, और सिमिलरली यहाँ पे plus minus A square by B, तो ये आ गया बस, simple. Extremities of latus rectum भी आप निकाल सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स। तो देखो इलिप्स की इक्वेशन तो सेम है, चाहे हॉरिजॉन्टल हो चाहे वर्टिकल हो, तो सिंस इक्वेशन सेम है पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स भी सेम ही रहेंगे। क्या रहेंगे, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स होते हैं ए कॉस थीटा। पैरामेट्रिक मतलब आप ऐसा कुछ पुट कर दो जो सेटिस्फाई कर जाए इक्वेशन में। तो यहाँ पे इक्वेशन में क्या पुट करेंगे, इक्वे अच्छा यहाँ पे ए स्क्वायर क्यों लिखा हुआ है, ये बी स्क्वायर आएगा।
<coughs> ठीक है, ये करेक्ट कर लो। X square by A square, Y square by B square आएगा ना, ये कोई बोल भी नहीं रहा है। <laughs> ठीक है, हाँ, तो ये करेक्शन कर लेना। और पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे A cos theta B sine theta, ठीक है, ए कॉस थीटा और बी साइन थीटा, इसमें भी सेम ही होता है, यहाँ पे भी सेम है, इसमें ए और बी को स्वैप नहीं करना है क्योंकि इक्वेशन सेम है, तो पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स भी सेम ही रहेंगे, A cos theta B sine theta, ठीक है, ये ध्यान रखना, इसमें स्वैप मत कर देना। तो A cos theta B sine theta. Similarly auxiliary circle, अब ये ऑक्सिलरी सर्कल क्या होता है? ऑक्सिलरी सर्कल मतलब एक ऐसा सर्कल जिसका सेंटर ये होगा, centre is same as the centre of ellipse. Circle का सेंटर और ellipse का सेंटर सेम है। ऑक्सिलरी सर्कल का डायग्राम ऐसा बनेगा, है ना, यहाँ पे बनेगा वो ऐसा, ये वाला जो सर्कल है इसको हम बोलते हैं ऑक्सिलरी सर्कल। सिमिलरली वर्टिकल के केस में यहाँ पे बनेगा, ठीक है, ऐसा एक सर्कल आएगा जो यहाँ से पास करेगा, समथिंग लाइक दिस, तो ये ऑक्सिलरी सर्कल, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सिलरी सर्कल की इक्वेशन क्या आएगी हॉरिजॉन्टल के केस में बताओ पहले तो। तो सेंटर है जीरो कॉमा जीरो और रेडियस हो जाएगा ए, ये लेंथ, ये लेंथ कितनी है, ये जीरो कॉमा जीरो और ये ए कॉमा जीरो है, चमक गया ना। तो अल्टीमेटली ऑक्सिलरी सर्कल की इक्वेशन आ जाएगी, एक ऐसा सर्कल है जिसका सेंटर है जीरो कॉमा जीरो और रेडियस है ए, और यहां पे रेडियस हो जाएगा बी, एक्स और वाई को स्वैप कर दो, ए और बी को स्वैप कर दो, ठीक है, एक्स और वाई को स्वैप कर दिया, ए और बी को भी स्वैप कर दिया। अच्छा, ellipse के केस में P S plus P, ये, ये इसको हम बोलते हैं ऑल्टरनेट डेफिनेशन ऑफ ellipse भी बोला जाता है। तो अगर आप पी एस, पी एस मतलब कोई भी एक पॉइंट ले लो आप ellipse के ऊपर, कोई भी एक पॉइंट है ना, this can be anywhere, any point, कहीं पे भी आप ले सकते हो ellipse के ऊपर। अगर आप इसका डिस्टेंस निकालोगे फोकस वन से और इसका डिस्टेंस निकालोगे फोकस टू से, फिर ये डिस्टेंस और इस डिस्टेंस को ऐड करोगे ना, तो हमेशा ये टू ए आता है। अगेन इसका डेरिवेशन होता है, बट डेरिवेशन में नहीं पढ़ेंगे हम, सीधा याद ही करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली अब आपके डेरिवेशंस काम के नहीं है, ठीक है। आप वैसे डिराइव भी कर सकते हो P S equal to P M लगा के, बट अदरवाइज आप सीधा सीधा याद कर लो P S plus P S plus P S dash, इसका वैल्यू टू ए होता है। हॉरिजॉन्टल के केस में टू ए आएगा तो वर्टिकल के केस में टू बी हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा टेबल जो है ना वो एज इट इज आपको याद होना चाहिए। अगर ये याद नहीं है तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन अटकेंगे, ठीक है। तो ये आ, याद हो गया सबको? अगर याद हो गया तो अब आगे बढ़ते हैं। ellipse की कहानी तो आपको क्लियर है, दो ही टाइप के ellipse है, इसी के ऊपर सवाल आएंगे। बस आप ये ध्यान रखना, गलती आपसे करवाई जाएगी जानबूझ के, आप हॉरिजॉन्टल में वर्टिकल का लगा के आओगे और वर्टिकल में हॉरिजॉन्टल का लगा के आओगे, तो ये गलती मत करना बस, है ना, बाकी जो मर्जी करो, ये गलती मत करना। अब और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं hyperbola की।
तो हाइपरबोला भी पढ़ लो, क्योंकि इसका फायदा ये है कि फिर हम मिक्स क्वेश्चंस करेंगे। अभी मैं आपको इलिप्स पढ़ाऊंगा, फिर इलिप्स के सवाल कराऊंगा, कोई उसका मजा नहीं है, राइट। तो हम पहले दोनों पढ़ लेंगे और फिर दोनों के एक साथ क्वेश्चन करेंगे, राइट। तो हाइपरबोला की कुंडली देख लो। हाइपरबोला में अगर आप देखोगे ना तो अगेन दो टाइप के हाइपरबोला है। इसको बोला जाता है नॉर्मल हाइपरबोला, इसका नाम बस हाइपरबोला है, और उसको बोला जाता है कॉन्जुगेट हाइपरबोला, है ना। दिस इज हाइपरबोला, और उसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कॉन्जुगेट हाइपरबोला, कॉन्जुगेट, ठीक है। जैसे वहां पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल था ना, यहां पे ऐसा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल नाम नहीं है, हालांकि है वही, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल है, बट यहाँ पे नाम अलग है। इसको हाइपरबोला बोलते हैं, नॉर्मल हाइपरबोला आप बोल सकते हो, और वो है कॉन्जुगेट हाइपरबोला। अच्छा, यहाँ पे दोनों की इक्वेशन क्या क्या होती है? यहाँ पे इक्वेशन डिफरेंट होती है। जैसे अगर कोई नॉर्मल हाइपरबोला है तो उसकी इक्वेशन आपको ऐसी दिखेगी, x square by a square minus y square by b square equal to one, और कॉन्जुगेट के केस में माइनस वन आ जाता है एक्चुअली, ठीक है। तो यहाँ पे पहचानेंगे कैसे कि भाई एग्जाम में आपको कॉन्जुगेट वाला गिवन है या नॉर्मल वाला गिवन है, है ना। इसके सारे फॉर्मूले लगाने हैं कि उसके लगाने हैं, आपको कैसे पता चलेगा? तो अगर ये इक्वेशन गिवन है तो इसके फॉर्मूला लगाना सारे, और अगर वो वाली इक्वेशन गिवन है तो उसके सारे फॉर्मूले लगा दो आप। चमक गया ना। तो इसमें बेसिकली ए और बी को कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, आपको कौन छोटा है कौन बड़ा है उससे कोई मतलब नहीं है। हाइपरबोला में इक्वेशन से ही, मतलब शक्ल देख के पता चल जाएगा कि ये वाला हाइपरबोला है कि वो वाला है। माइनस वन है तो कॉन्जुगेट वाले फॉर्मूले लगेंगे सारे, और अगर नॉर्मल हाइपरबोला है तो फिर ये वाले लगा देना आप सारे, ठीक है। तो अगर कोई नॉर्मल हाइपरबोला है उसमें सेंटर ये सारी चीजें बताओ, चलो इसकी भी पूरी कुंडली बनाएंगे, ठीक है। तो सेंटर यही है, है ना, सेंटर यही आएगा जीरो कॉमा जीरो, वर्टेक्स यही आएगा, ये वर्टेक्स है, ये वर्टेक्स है, फोकस यहाँ पे आएगा, वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स वही होते हैं ए कॉमा जीरो, सब कुछ सेम ही है वैसे तो। ये माइनस ए कॉमा जीरो दूसरा वर्टेक्स, एक फोकस यहाँ पे आएगा, एक फोकस यहाँ पे आएगा, इसके कोऑर्डिनेट्स भी वही है ए ई कॉमा जीरो, है ना। यहाँ पे भी ये माइनस ए ई कॉमा जीरो, बस फर्क इतना है कि इसमें एसेंट्रिसिटी ग्रेटर देन वन होगा, हाइपरबोला में एसेंट्रिसिटी वन से बड़ा होता है, इलिप्स में वन से छोटा होता है, बस इतना ही फर्क है, है ना। डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी, डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन भी सेम है, x equal to a by e, यहाँ पे माइनस ए बाई ई। तो ऑलमोस्ट आपको मतलब सारी चीजें सेम ही है, है ना, ज्यादा फर्क नहीं है, जैसा इलिप्स में है वैसा ही। जैसे सेंटर, तो सेंटर इसका भी जीरो कॉमा जीरो है, सेंटर इसका भी जीरो कॉमा जीरो है, दोनों का सेंटर सेम ही है, ओरिजिन, ठीक है। लेंथ ऑफ, अच्छा यहाँ पे ये वाली जो एक्सिस है ना, इसको मेजर एक्सिस नहीं बोला जाता है, इसका नाम है ट्रांसवर्स, मतलब नाम है तो आपको याद करने पड़ेंगे। तो ये जो बड़ी वाली एक्सिस है ना, इसको बोला जाता है ट्रांसवर्स एक्सिस। क्या नाम है इसका? Transverse axis. और ये जो दूसरी वाली एक्सिस है इसका नाम है कॉन्जुगेट एक्सिस। चमक गया? जैसे वहां पे क्या था, इलिप्स के केस में मेजर एक्सिस होता है, माइनर एक्सिस होता है, यहाँ पे मेजर माइनर नहीं होता है। यहाँ पे एक इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस और इसको बोलते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस। हाइपरबोला के केस में ट्रांसवर्स होता है, कॉन्जुगेट होता है। सिमिलरली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये वाला ट्रांसवर्स एक्सिस है, this is transverse axis, this is conjugate axis. मतलब सब कुछ स्वैप हो जाएगा, swap X Y, swap A B, है ना, ए और बी को स्वैप कर दो, एक्स और वाई को स्वैप कर दो, क्योंकि डायग्राम ही आपका हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सेंटर आएगा, ये आपके वर्टेक्स है, वर्टेक्स यहाँ पे कौन कौन से, जीरो कॉमा बी और जीरो कॉमा माइनस बी। अगर फोकस की बात करी जाए तो zero comma minus B E और एक फोकस है जीरो कॉमा बी ई, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स आएगी, डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या आएगी, जैसे यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन है x equal to A by E, तो ये वाली डायरेक्ट्रिक्स हो जाएगी y equal to B by E और ये वाली है y equal to minus B by E. चमक गया ना? तो सबको सेम ही है, बस ए की जगह बी और x की जगह y, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस, तो ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ कितनी है, टू ए, और कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ कितनी होती है, टू बी। ये वैसा ही है जैसा मेजर माइनर, ठीक है। तो ये ट्रांसवर्स एक्सिस की length two A, conjugate axis की लेंथ टू बी, और यहाँ पे उल्टा हो जाएगा टू बी और टू ए, ठीक है, क्योंकि ट्रांसवर्स कॉन्जुगेट आपका स्वैप हो गया। तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ कितनी है, टू बी है ना, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस ये टू बी, और ये वाला आ जाएगा टू ए। चमक गया? तो conjugate axis, transverse axis. Vertex, hyperbola का जो वर्टेक्स है वो क्या है, ए कॉमा जीरो और माइनस ए कॉमा जीरो, उसके वर्टेक्स क्या है, जीरो कॉमा बी और जीरो कॉमा माइनस बी, ठीक है। तो कहाँ गया, यहाँ पे plus minus A comma zero, ये वर्टेक्स है, यहाँ पे आ जाएगा zero comma plus minus B, ठीक है। सिमिलरली फोकाई, फोकाई यहाँ पे फोकस है plus minus A E comma zero और यहाँ पे है zero comma plus minus B. चमक गया ना? तो बस सिंपल है, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स है A by E, plus minus आप लगा सकते हो क्योंकि दो डायरेक्ट्रिक्स है, एंड सिमिलरली यहाँ पे y equal to plus minus B by E. चमक गया? तो ये पूरी की पूरी कुंडली निकालनी आपको आनी चाहिए, कुछ भी पूछ ले सब पता होना चाहिए, ठीक है, यस और नो। और आगे बढ़ते हैं, relation between A B and E. अब देखो यहाँ पे एसेंट्रिसिटी ग्रेटर देन वन है तो पॉकेट वाली इक्वेशन क्या आएगी, पॉकेट वाली इक्वेशन ऐसी आएगी, b square equal to a square, और यहाँ पे वन माइनस ई स्क्वायर था ना इलिप्स में, लेकिन hyperbola में होता है ई स्क्वायर माइनस वन। तो अगेन ये भी ध्यान रखना, अगर नॉर्मल hyperbola है then this is the relation between a b and e. Pocket वाली इक्वेशन ये है, यहाँ पे स्वैप हो जाएगा तो a square equal to b square into e square minus one, ठीक है, तो ये आएगा। सिमिलरली यहाँ पे length of latus rectum, length of latus rectum होता है two b square by a, और यहाँ पे होता है two a square by b, simple, तो वो भी आपका सेम टू सेम है। पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स भी अलग अलग आएंगे क्योंकि इक्वेशन अलग अलग है। तो यहां पे देखो, यहां पे sec square theta minus tan square theta करोगे तब वन आएगा ना। कंपेयर करो, बेसिकली इसको कंपेयर करो sec square theta minus tan square theta, तो आपको x को पुट करना पड़ेगा ए सीक थीटा और y को पुट करना पड़ेगा b tan थीटा। तो a सीक थीटा ये चमक गया और b tan थीटा, ये पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स है। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे क्योंकि मुझे माइनस वन चाहिए, तो सिंस मुझे माइनस वन चाहिए तो उल्टा कंपेयर करना पड़ेगा ना, tan square theta minus sec square theta, तभी तो माइनस वन आएगा। इसका मतलब x का value a tan theta, x का वैल्यू आपको लेना पड़ेगा a tan थीटा और y का वैल्यू आपको लेना पड़ेगा b sec थीटा। तो यहाँ पे पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स अलग अलग आएंगे दोनों के, क्योंकि इक्वेशन ही अलग है। इलिप्स के केस में इक्वेशन सेम थी ना, इसीलिए पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स भी सेम आते हैं। चमक गया, तो ये भी ध्यान रखना। ऑक्सिलरी सर्कल सेम है, x square plus y square equal to a square, और यहाँ पे x square plus y square equal to b square. Diagram में अगर आप देखोगे तो ऑक्सिलरी सर्कल कौन सा है, ये वाला सर्कल है, यहाँ पे बनेगा auxiliary circle something like this, ये ऑक्सिलरी सर्कल है। सिमिलरली यहाँ पे अगर आपको ड्रॉ करना है तो ऐसा बनेगा, ठीक है, x square plus y square equal to b square. इसका जो रेडियस है वो बी है ना, है ना, this is the radius, this is the centre, zero comma zero centre है और रेडियस उसका बी है। तो ऑक्सिलरी सर्कल इधर ये इधर ये, चमक गया। और hyperbola के केस में इनका जो डिफरेंस होता है ना, डिफरेंस होता है टू ए के बराबर। इलिप्स में हमने ये देखा था कि इनका सम होता है P S plus P S dash, वो टू ए था। hyperbola में डिफरेंस होता है, माइनस कर, करोगे तो टू ए मिलेगा और ये मिलेगा टू बी। ठीक है, तो ये क्लियर है क्या? यहां तक अगर क्लियर है तो फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये पूरी की पूरी कुंडली हमने कंप्लीट कर ली है, इलिप्स की भी और hyperbola की भी। यहां तक कोई भी डाउट है तो पहले पूछ लो, उसके बाद हम आते हैं सवालों पे। ठीक है, तो सवालों पे आए, यस और no? Sir most important question लाइए फॉर बोर्ड्स। अच्छा, बोर्ड्स की सीरीज भी चाहिए क्या? बोर्ड्स के लिए हाँ हम कुछ सोच सकते हैं, है ना। हमारे इस चैनल के ऊपर बोर्ड्स के लिए मेरे ख्याल से अभी थोड़ा कंटेंट कम है <laughs> तो यस उसका हम डेफिनेटली प्लान करेंगे। फाइन, यस बोर्ड्स के लिए we will plan something, right. But जो भी मेरे ख्याल से बोर्ड्स के लिए तैयारी कर रहा है ना, आ, बोर्ड्स के लिए एक तो देखो आपको जो सुपर यूजफुल चीज मिलेगी दैट इज बुनियाद सीरीज, राइट, क्योंकि उसमें एनसीईआरटी वन शॉट्स है, एनसीईआरटी के हिसाब से ये सब कुछ, तो डेफिनेटली वो बोर्ड एग्जाम के लिए भी आपको बहुत काम आएगा। बट हाँ, मैथ्स में और बाकी सब्जेक्ट्स में भी डेफिनेटली बोर्ड्स के लिए कुछ प्लान करते हैं। आप लोग बताना इनफैक्ट कमेंट करके बोर्ड्स के लिए आप क्या चाहते हो एग्जैक्टली बताओ थोड़ा, ऐसा नहीं कि बोल दिया कि सर बोर्ड्स <laughs> अब आगे पीछे का कंप्लीट द सेंटेंस करो कि बोर्ड्स के लिए क्या <laughs> ठीक है, तो क्या चाहिए आप लोग बताना, तो डेफिनेटली हम लोग लाने की कोशिश करेंगे, राइट, क्योंकि ब्रीफ की जो सीरीज है वो बहुत जल्दी खत्म होने वाली है, तो उसके बाद कुछ प्लान करेंगे, ठीक है। यस, <coughs> एक मेरे दिमाग में जो आइडिया था दैट वाज कि मोस्ट रिपीटेड पीवाईक्यू जो होते हैं उसके ऊपर कुछ लाया जाए, ठीक है, जो कि आप सबको यूजफुल लगेगा एंड डेफिनेटली उससे काफ़ी अपनी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और टारगेटेड प्रैक्टिस होगी कि भाई आपको दुनिया भर की चीज़ें नहीं करनी पड़ेगी, जो भी एग्जैक्टली एग्जाम में रिपीट हो रहा है, है ना, मोस्ट रिपीटेड पीवाईक्यूज टाइप का कुछ आ, हम लोग सोच रहे थे अभी तो <laughs> है ना, अभी पूरी तरह से सोचा नहीं है, बट हाँ डेफिनेटली आप लोग बताना कि कैसे कर सकते हैं। फाइन, हाँ, तो पहले तो इसको कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ तक क्लियर है, राइट, यहाँ तक अगर क्लियर है तो अब और आगे बढ़ते हैं और अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी पे। एक सेकंड रुको, ठीक है, ठीक है, हाँ, पीवाईक्यू फुल लेंथ के सबसे स्टार्ट, क्या पीवाईक्यू फुल लेंथ के कब से स्टार्ट होंगे वो मैं आपको बताऊंगा, है ना, नेक्स्ट अगला क्या क्या है। तो हम लोग डेफिनेटली ये तो प्लान कर ही रहे कि कुछ मोस्ट रिपीटेड पीवाईक्यूज का जो वीडियोस है वो बनाई जाए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते <coughs> अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट नोट। ये अच्छा, ये नोट क्या है, तो इसमें देखो दो पॉइंट है, ये दो प्रॉपर्टीज है बेसिकली, इसको ध्यान रखना। तो अगर कोई भी हाइपरबोला है और ये उसका कॉन्जुगेट हाइपरबोला है, है ना, जो जो ये वाला है दिस इज हाइपरबोला, राइट, ये और ये, ये तो हाइपरबोला हो गया और ये उसका कॉन्जुगेट है। तो अगर आप दोनों डायग्राम एक साथ आप ड्रॉ कर लोगे ना, तो हाइपरबोला और उसका कॉन्जुगेट, तो हाइपरबोला के दो फोकाई आएंगे, एक फोकस यहां पे आएगा, एक फोकस यहां पे आएगा, और जो कॉन्जुगेट है उसके भी दो फोकस आएंगे। तो ये चार फोकस हो गए। टोटल कितने फोकस हो गए? टोटल चार फोकस हो गए, दो हाइपरबोला के और दो कॉन्जुगेट हाइपरबोला के। तो प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर आप इनको ज्वाइन करोगे ना, तो डायग्राम जो आपको मिलेगा that is a square, you will always get a square. तो ये प्रॉपर्टी ध्यान रखना।
अगर आप कभी भी एक हाइपरबोला है, है ना, the foci of hyperbola and its conjugate, उसी का कॉन्जुगेट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी और हाइपरबोला का कॉन्जुगेट आपने कर दिया। एक हाइपरबोला होना चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि एक हाइपरबोला आपको गिवन है समथिंग लाइक दिस, ठीक है, और इसी का कॉन्जुगेट, इसी का कॉन्जुगेट मतलब बस वन की जगह माइनस वन आ गया, आपने ए और बी का वैल्यू चेंज नहीं किया, नीचे वाली जो कहानी है ना वो सेम रहनी चाहिए। तो अगर एक हाइपरबोला है और उसी का कॉन्जुगेट है और फिर आप सारे के सारे जो फोकस है उसको ज्वाइन करोगे, then the diagram that you will get is always a square. तो ये पहली प्रॉपर्टी क्लियर है। दूसरी प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर कोई आपके पास जैसे मान लो हाइपरबोला है और उसी का कॉन्जुगेट है, तो इसकी एसेंट्रिसिटी और इसकी जो एसेंट्रिसिटी है उसमें ये रिलेशन होता है। मतलब बेसिकली रिलेशन ये होता है कि one upon E one square plus one upon E two square, इसका वैल्यू वन होता है, ठीक है। ई वन ई टू क्या है? E one is the eccentricity of hyperbola, E two is the eccentricity of conjugate hyperbola. तो अगर कोई भी हाइपरबोला है उसकी एसेंट्रिसिटी गिवन है और आपको बोला जाए कि कॉन्जुगेट वाले की निकालो, तो ये ये फॉर्मूला यूज कर लेना। अगर ई वन ई टू में से कोई भी एक गिवन है, कॉन्जुगेट की एसेंट्रिसिटी गिवन है और उसका जो नॉर्मल हाइपरबोला है उसकी इक्वेशन निका-, एसेंट्रिसिटी निकालनी है, you can use this formula. कोई भी एक गिवन होगा दूसरा वाला निकल जाएगा। यस, तो ये भी समझ में आ गया, one upon E one square plus one upon E two square equal to one, ये डायरेक्ट याद कर लेना, ठीक है। तो ये ई वन ई टू क्या है? Eccentricities of hyperbola and its conjugate, उसी का कॉन्जुगेट होना चाहिए, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्या होता है? नॉर्मली जो हाइपरबोला की इक्वेशन है वो ये है, rectangular hyperbola is nothing but it is a special case of hyperbola जिसमें ए और बी बराबर हो जाए। तो बस रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का बस इतना सा ही मतलब है। Rectangular hyperbola is nothing but जब ए और बी बराबर हो जाए, जैसे इलिप्स का स्पेशल केस होता है सर्कल, वैसे ही हाइपरबोला का स्पेशल केस होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का डेफिनेशन बस ये है कि जब ए और बी बराबर हो जाए तो अपने को जो डायग्राम मिलेगा उसी को बोलते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला के केस में अगर आप एसेंट्रिसिटी निकालोगे ना तो वो हमेशा रूट टू आती है। रूट टू क्यों आती है? क्योंकि ए और बी बराबर है ना, B square equal to A square into E square minus one, ये तो बराबर है, कैंसिल हो जाएगा, one equal to E square minus one, समझ गया ना। तो यहां से E square equal to two आ गया, तो एसेंट्रिसिटी रूट टू आएगा। तो इसीलिए अगर दुनिया का कोई भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है उसकी एसेंट्रिसिटी हमेशा हमेशा और हमेशा रूट टू ही होती है, निकालने की जरूरत नहीं है, बार बार ऐसे निकालने मत बैठ जाना। दुनिया का कोई भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ले आओ, एसेंट्रिसिटी आंख बंद करके रूट टू।
और ए इक्वल टू बी होता है, ए और बी का वैल्यू बराबर होता है। जैसे मान लो एग्जाम में कुछ ऐसा आ जाए कि x square minus y square equal to a square, मतलब ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, तो इसका एसेंट्रिसिटी कितना होगा, रूट टू होगा। बस बस बोल दिया तो बोल दिया, <laughs> रूट टू होता है। Eccentricity of any rectangular hyperbola is always root two, क्योंकि ए और बी बराबर है तो वो कट जाएगा। अंडरस्टूड? यस। और आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब आ जाओ क्वेश्चंस पे, ठीक है। तो अब हम क्वेश्चंस करेंगे, इलिप्स के भी करेंगे, हाइपरबोला के भी करेंगे और मिक्स वाले भी करेंगे, और जो रिसेंट ईयर वाले हैं वो भी करेंगे, सब करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये, पहले तो एक बेसिक क्वेश्चन है, ये थोड़ा बेसिक है। Distance between foci, distance between foci of the ellipse is six. Distance between foci कितना होता है? एक फोकस है ए ई कॉमा जीरो, दूसरा फोकस है माइनस ए ई कॉमा जीरो, तो दोनों के बीच की दूरी कितनी हो गई, टू ए ई, ये चमका टू ए ई, और ये आपको गिवन है six, distance between foci given है। दूसरा आपको गिवन है distance between its directrix, directrix कौन कौन सी होती है, x equal to a by e, और दूसरा है माइनस ए बाई ई, तो दोनों के बीच की दूरी कितनी हो गई, टू ए बाई ई, है ना। तो टू ए बाई ई, इसका वैल्यू भी आपको गिवन है ट्वेल्व। तो हमेशा देखो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, दो इक्वेशन आपको दे देंगे और तीसरी इक्वेशन पॉकेट वाली, इलिप्स का सवाल है ना ये, तो इलिप्स में ये आएगा, देखो ये पॉकेट वाली इक्वेशन है ना। तो तीन इक्वेशन, तीन वेरिएबल, ए बी और ई, सब निकाल लो, ठीक है। तो कैसे करेंगे बताओ, तो जैसे ये इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू और ये इक्वेशन नंबर थ्री, सॉल्व कर लो, ए बी और ई का वैल्यू निकालो। Ultimately they are asking find out the length of latus rectum. Length of latus rectum होता है two b square by a, तो ये निकालना आपको, ठीक है। तो एक बार कैलकुलेशन कर लो, जैसे यहाँ से ए इंटू ई का वैल्यू थ्री आ जाएगा और यहाँ से अगर आप देखोगे तो a equal to six e है, ठीक है। तो अल्टीमेटली पुट कर देना six e square equal to three, तो e square equal to one by two आ गया, एसेंट्रिसिटी वन बाई रूट टू आ गया, ठीक है। ये एसेंट्रिसिटी है तो इसमें पुट कर देना, ए का वैल्यू आ गया सिक्स अपॉन रूट टू, मतलब बेसिकली ए का वैल्यू है थ्री रूट टू और ए का वैल्यू आ गया, ये आ गया, तो अब इसमें पुट कर दो तो बी स्क्वायर कितना आएगा, b square is actually a square, a square कितना है nine into two eighteen, a square into one minus e square, ठीक है। तो मतलब बेसिकली बी स्क्वायर आ रहा है भाई। <coughs> बहुत सिंपल सा सवाल है ये तो, ठीक है। अभी तो मतलब अभी तो वार्म अप क्वेश्चन है, अभी तो एक्चुअल सवाल तो अब स्टार्ट हो रहे हैं। ये वाला ट्राई करो, चलो <coughs> ये कैसे करेंगे, let ellipse with centre this and latus rectum this. अच्छा, तो इलिप्स का सेंटर गिवन है, है ना, जो जो गिवन है लिख दिया करो, सेंटर गिवन है वन कॉमा जीरो। डायग्राम भी आप चाहो तो बना सकते हो, जैसे मान लो ये इसका जो सेंटर है वो आपको गिवन है, ठीक है। Length of latus rectum given है, मतलब two b square by a, इसका वैल्यू वन बाई टू गिवन है, तो एक इक्वेशन ये भी गिवन है, ठीक है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम ये गिवन है, have its major axis along x axis, जो मेजर एक्सिस है वो एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। ऐसा कुछ डायग्राम है, ये एक्स एक्सिस के अलोंग है आपकी मेजर एक्सिस और सेंटर है one comma zero. If its minor axis subtend an angle of 60 degree at the foci, अच्छा ये जो माइनर एक्सिस है ना वो फोकाई पे, यहां पे मान लो फोकाई है तो वहां पे 60 डिग्री का एंगल सबटेंड करती है। ये जो एंगल है ये 60 डिग्री है, ये चमक गया। अगर ये ये माइनर एक्सिस फोकाई पे कितना एंगल सबटेंड करती है, 60 डिग्री का, तो अगर ये 60 डिग्री है तो उसका आधा हो जाएगा 30 डिग्री, इसका हाफ कर लो, हाफ कर लो, ये एंगल है 30 डिग्री, ठीक है। अब आपको पता ही है कि यार ये वाली जो डिस्टेंस, आप डिस्टेंस डिस्टेंस खेला करोगे क्योंकि कोऑर्डिनेट तो चेंज हो जाएंगे, तो डिस्टेंस कितनी होती है, ये डिस्टेंस होती है ए ई और ये डिस्टेंस होती है बी, तो बी अपॉन ए ई ये आ जाएगा टेन थर्टी, और टेन थर्टी मतलब वन बाई रूट थ्री, तो ये दूसरी इक्वेशन आ गई। तो एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, और तीसरी इक्वेशन पॉकेट वाली, पॉकेट वाली इक्वेशन क्या होती है, B square equal to A square into one minus E square. तो बस तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, फिर से आपको वही करना है जो करना होता है, <laughs> ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। तो यहां से बेसिकली आपको मिल गया कि भाई A is equal to four B square, ठीक है। यहां से आपको मिल जाएगा root three B is equal to A E. अब सॉल्व कर लो बस, है ना, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल। यहां से आ जाएगा B square equal to A square minus A square E square, और जो ए स्क्वायर ई स्क्वायर है उसका वैल्यू कितना आ जाएगा, ए स्क्वायर ई स्क्वायर, तो that is three B square. तो अल्टीमेटली यहां से four B square is equal to A square, तो ए का वैल्यू टू बी आ गया, ठीक है, A is equal to two B, और ए का वैल्यू अगर टू बी है तो यहाँ पे पुट कर देना two B equal to four B square, तो कितना आ जाएगा, बी का वैल्यू तो वन बाई टू दिख गया होगा, है ना। बी का वैल्यू अगर वन बाई टू, जीरो तो हो नहीं सकता ना, तो obviously it is one by two. और बी अगर वन बाई टू है तो ए का वैल्यू कितना, बी अगर वन बाई टू है तो ए का वैल्यू वन, तो सब कुछ आ गया। अब आपको निकालना क्या है, आपको पूछा है then find out the square of the sum of the length of minor axis. देखो ऐसा जब भी ऐसा लेंथी से सवाल आता है ना, तो एक मेरी तरफ से एनवी टिप है। एनवी टिप ये है, जैसे आपको ये बोल देता है कि square of, sum of, length of, इतने सारे ऑफ होते हैं कि हम समझ ही नहीं पाते कि क्या निकालना, क्या कहना क्या चाहते हो, ठीक है। तो इसीलिए इसमें एक एनवी टिप ये है कि हमेशा उल्टा पढ़ा करो, जब भी ऐसा आता है ना, ऑलवेज गो रिवर्स, आपको हमेशा रिवर्स जाना होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा, रिक्वायर्ड क्वांटिटी क्या है, तो देखो ये बोल रहा है कि स्क्वायर ऑफ, पहले ये sum of the length of, sum of the length of major and minor axis. तो लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस कितना होता है, two A, length of minor axis कितना होता है, टू बी, उनका सम और फिर सम करने के बाद स्क्वायर। तो ये पूछा है।
They are asking square of the sum of the major and the minor axis. हमेशा उल्टा करना होता है, मतलब जो लास्ट में होता है ना वो पहले करना होता है। तो पहले आपको सम करना है और फिर स्क्वायर करना है, ये नहीं कि पहले स्क्वायर करके फिर सम, इट इज पहले सम देन स्क्वायर। <laughs> ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। तो टू ए का वैल्यू कितना है, टू ए का वैल्यू टू है और टू बी का वैल्यू वन है, तो अल्टीमेटली आंसर कितना आएगा, नाइन आ जाएगा। Finally are we getting nine? Yes, nine आ जाएगा, बस सिंपल। तो हमेशा उल्टा पढ़ा करो, ये है इसका रूल, यही है कि उल्टा पढ़ो। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इस पे आ जाओ। ये कैसे करेंगे, ये hyperbola का सवाल है और थोड़ा सा ellipse का भी है, मिक्स्ड क्वेश्चन है, तो ऐसे मिक्स क्वेश्चन काफी आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि let eccentricity of ellipse is reciprocal to that of eccentricity of hyperbola. जो hyperbola आपको गिवन है उसको देखते ही ये समझ में आ रहा है कि ये तो रेक्टेंगुलर hyperbola है, और अगर ये रेक्टेंगुलर hyperbola है तो इसकी एसेंट्रिसिटी कितनी है, रूट टू है। hyperbola की एसेंट्रिसिटी रूट टू है तो ellipse की एसेंट्रिसिटी कितनी आ जाएगी, रेसिप्रोकल बोला है ना क्वेश्चन में, है ना, यही तो लिखा है कि eccentricity of the ellipse is reciprocal to that of the hyperbola. तो इनडायरेक्टली आपको eccentricity of the ellipse given है। अब ये बोल रहा है कि ellipse intersects the hyperbola at right. अच्छा, ये एक प्रॉपर्टी है, ये कितने लोगों को पता है, ये पता है कि नहीं? जब भी आपको ऐसा बोला जाए ना कि एक ellipse है वो hyperbola को इंटरसेक्ट करता है राइट एंगल पे, मतलब समझ जाना कि उनके फोकस सेम होंगे, they have the same focus, तभी ऐसा पॉसिबल है, अदरवाइज पॉसिबल नहीं है। दे आर कॉन्फोकल, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है कॉन्फोकल, ठीक है। तो जब भी आपको ऐसा बोलेंगे कि जो ellipse है it is perpendicular to hyperbola, है ना, they are intersecting at right angle basically, तो उसको शॉर्ट में लिख दिया मैंने कि एक ellipse है एक hyperbola है और वो राइट एंगल पे इंटरसेक्ट करते हैं। जब भी ऐसा बोला जाएगा मतलब आप समझ जाना this is the property. Property क्या कहती है कि वो तभी पॉसिबल है जब उनके फोकस सेम हो जाए। Focus of the hyperbola will be same as the focus of ellipse, ठीक है। कॉन्फोकल ऐसा तभी पॉसिबल है जब दोनों कॉन्फोकल हो जाए, then only it is possible, ठीक है। तो हमेशा ये प्रॉपर्टी ध्यान रखना, हो सकता है कि आगे और ये क्वेश्चन रिपीट कर जाए। तो अगर ऐसा बोला है ना कि एक ellipse है एक hyperbola है and they are intersecting at right angle, मतलब बेसिकली एक ऐसा ellipse है, एक यहाँ पे मान लो ऐसा एक hyperbola है और जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ना वो राइट एंगल पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो एंगल है 90 डिग्री है। <coughs> अब वैसे तो इसमें थोड़ा बहुत टेंजेंट भी आता है, बट फिर भी मुझे लगता है कि उतना आपको प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए बेसिकली। तो प्रॉपर्टी पता है तो आपको डायरेक्टली पता ही होगा कि भाई आ, कौन फोकल है, दोनों के फोकस सेम कर दो। तो यहाँ पे आपको जो hyperbola गिवन है, ध्यान से देखो, hyperbola ये है ना, x square upon one by two minus y square upon one by two, This is equal to one. ये hyperbola है, अगर ये hyperbola है तो hyperbola में ए का वैल्यू कितना है, ये तो ए स्क्वायर होता है ना, x square upon a square, तो ए स्क्वायर का वैल्यू वन बाई टू है, तो ए का वैल्यू ये है, बी का वैल्यू भी ये है, और एसेंट्रिसिटी इसकी रूट टू है, क्योंकि ये रेक्टेंगुलर hyperbola है तो एसेंट्रिसिटी इज रूट टू। तो इसका फोकस कितना आएगा, hyperbola का फोकस, hyperbola का फोकस होता है ए ई कॉमा जीरो, यही होता है, प्लस माइनस भी आप लगा सकते हो। तो hyperbola का फोकस आ जाएगा प्लस माइनस वन कॉमा जीरो आ जाएगा, क्योंकि अगर आप ए और ई को मल्टीप्लाई करोगे तो वन ही तो आएगा, ठीक है, ये आ रहा है। इसका मतलब जो ellipse है उसका फोकस भी यही आना चाहिए, दोनों के फोकस सेम आने चाहिए। तो ellipse का फोकस होता है ए ई, है ना, ए ई कॉमा जीरो, और वो भी यही आना चाहिए, मतलब ए ई का वैल्यू वन गिवन है इनडायरेक्टली, और एसेंट्रिसिटी आपके पास है ही, ellipse की एसेंट्रिसिटी इज दिस, ठीक है। तो यहां से ए का वैल्यू आ जाएगा रूट टू, एसेंट्रिसिटी आपके पास है ही, तो बी स्क्वायर कैसे निकालोगे, b square equal to a square one minus e square, तो अल्टीमेटली बी स्क्वायर का वैल्यू वन आ गया, ठीक है। अगर बी स्क्वायर का वैल्यू वन आ गया तो अब पूछा क्या है, again they are asking square of the square of the length of latus rectum, length of latus rectum का स्क्वायर पूछ रहा है, मतलब basically two b square by a का स्क्वायर। तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना आएगा, two b square by a, ये इसका स्क्वायर, तो फाइनल आंसर कितना है, टू है, ठीक है। Finally what is the answer, final answer is two. Yes, most repeated question plus most important question for boards, ठीक है, चलो, है ना, कोशिश करेंगे, <laughs> ठीक है, उसकी भी कोशिश करेंगे। यस फाइन, हाँ, तो ये क्लियर है। और आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, ये काफी इंटरेस्टिंग सवाल है, मतलब एक ऐसा क्वेश्चन है जो काफी इन्होंने सोच समझ के बनाया है, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको एक hyperbola गिवन है, एक hyperbola दे दिया, जहां पे जो n है वो नेचुरल नंबर है, ठीक है। दिस इज hyperbola क्योंकि बीच में माइनस है, और वैसे भी लिखा भी है hyperbola आगे, है ना। अब ये बोला है कि k be the smallest even value of n, है ना। What is k? K is the smallest even value of n, n की इवन वैल्यू वो भी स्मॉलेस्ट, ठीक है, such that eccentricity of the hyperbola, ये एक रैशनल नंबर आना चाहिए। रैशनल नंबर मतलब p by q form, irrational नहीं आना चाहिए, मतलब root two, root three, root five ऐसा नहीं आना चाहिए, ठीक है, रैशनल आना चाहिए। तो कैसे निकालेंगे, इसकी एसेंट्रिसिटी निकालो पहले तो। तो आपको ए स्क्वायर गिवन है वन प्लस एन, है ना, बी स्क्वायर गिवन है थ्री प्लस एन और एसेंट्रिसिटी आपको निकालनी है। हाइपरबोला की एसेंट्रिसिटी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, ये वाला होता है, ठीक है। <coughs> मतलब बेसिकली ई स्क्वायर ये होता है one plus B square upon A square, ये फॉर्मूला होता है ना। तो यहां से एसेंट्रिसिटी कितनी आ जाएगी बताओ, वन प्लस बी स्क्वायर का वैल्यू ये है और ए स्क्वायर का वैल्यू ये है और इसका रूट ये आएगी एसेंट्रिसिटी, है ना। This is the eccentricity of hyperbola. और हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि ये जो एसेंट्रिसिटी है उसमें रूट ना आए। तो अब ये अल्टीमेटली हो गया फोर प्लस टू एन हो गया ना, फोर प्लस टू एन और नीचे आ गया वन प्लस एन, तो ये आ गया। <coughs> इसमें से आप चाहो तो टू कॉमन ले सकते हो, मतलब बेसिकली जो एसेंट्रिसिटी है that is two into two plus N और नीचे है वन प्लस एन, तो ये आ गया। अब हम ये चाहते हैं कि एन का आप कोई इवन वैल्यू बताओ। इवन वैल्यू मतलब n can be two four six eight, even value, और वो भी नेचुरल नंबर, ठीक है। नेचुरल नंबर मतलब ऑब्वियसली इट इज पॉजिटिव। तो इवन नंबर एन का वैल्यू मैं क्या ले लूं कि ये पूरा पी बाई क्यू फॉर्म में आ जाए, मतलब रैशनल आ जाए, इररैशनल ये रूट हट जाए, बस रूट हट जाना चाहिए, कुछ सुंदर वैल्यू आना चाहिए। तो ऑब्वियसली देखो ये तभी हो पाएगा, इसको आप ऐसे विजुअलाइज करो कि ये लिखा हुआ है under root of two into two plus N और इसको अलग कर दो। तो अब मुझे ये रूट हटाना है, रूट तभी हटेगा जब ये वन प्लस एन क्या होना चाहिए, परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, right. One plus N, one plus N होना चाहिए परफेक्ट स्क्वायर, और उसमें भी जो एन है वो इवन है। अगर एन इवन है तो एन प्लस वन हो जाएगा ऑड, तो हमें ऑड वाला परफेक्ट स्क्वायर चाहिए। अब ऑड वाले परफेक्ट स्क्वायर कौन कौन से होते हैं? ऑड जैसे थ्री का स्क्वायर तो वो ऑड है नाइन, ठीक है, नाइन हो सकता है, या फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, या सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, या नाइन का स्क्वायर एटी वन। तो ये सारी वैल्यूज ले सकता है एन प्लस वन। ये चमका क्योंकि एन इवन नंबर है तो एन प्लस वन ऑड आएगा, और परफेक्ट स्क्वायर भी चाहिए मुझे, मतलब मुझे ऑड वाला परफेक्ट स्क्वायर चाहिए। तो ऑड वाले परफेक्ट स्क्वायर मैंने सारे लिख दिए। तो यहां से एन की वैल्यूज क्या क्या आ गई, एन की वैल्यूज बताओ। तो अगर वन प्लस एन नाइन है तो एन की वैल्यू एट आएगी, यहां पे एन का वैल्यू ट्वेंटी फोर है, यहां पे एन का वैल्यू फोर्टी एट है, यहां पे एन का वैल्यू एटी है, ये सारी एन की वैल्यूज है। अब नीचे वाला तो मान लो परफेक्ट स्क्वायर हो गया, ऊपर वाला भी तो परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। अगर मैं एन का वैल्यू एट ले लूंगा, जैसे आप मान लो एन का वैल्यू एट पुट कर दो, एन का वैल्यू एट पुट किया तो ये हो गया टेन, और नीचे नीचे तो आ जाएगा रूट ऑफ नाइन, ये नीचे वाला तो हट जाएगा रूट, लेकिन ऊपर वाला नहीं हटेगा ना, रूट ट्वेंटी अभी भी क्या है, इररेशनल है, मतलब ये काम नहीं कर रहा है। अब इसको चेक करो, अगर मैं एन का वैल्यू ट्वेंटी फोर ले लूं तो, अगर मैं एन का वैल्यू 24 ले लूं तो टू इंटू ट्वेंटी सिक्स और नीचे रूट ट्वेंटी फाइव। अगर नीचे वाला तो हट ही जाएगा, बट ऊपर वाला कहाँ हट रहा है, नहीं हट रहा अभी भी, अभी भी वो इररेशनल है, मतलब यहाँ पे अभी भी काम नहीं बन रहा है। अब आप 48 ट्राई करो तो 48 में क्या होगा, 48 में ये हो जाएगा 50 और यहाँ पे आ जाएगा 49, तो इसमें हट जाएगा देखो, क्योंकि ऊपर आ गया रूट हंड्रेड और नीचे आ गया रूट फोर्टी नाइन, तो हट गया ना। मतलब अल्टीमेटली एन का वैल्यू आपको 48 लेना पड़ेगा तभी बात बनेगी, <laughs> ठीक है। तो फाइनली एन का वैल्यू आपको कितना लेना पड़ेगा, 48। और अगर एन का वैल्यू 48 ले लिया तो आपकी एसेंट्रिसिटी आ गई टेन बाई सेवन, ठीक है। अच्छा पूछा क्या है, they are asking L is the length of latus rectum, तो 21 एल पूछा है, तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम निकालना है। एन का वैल्यू कितना है, 48 है। अगर एन का वैल्यू 48 है तो ए स्क्वायर आ जाएगा 49 और बी स्क्वायर आ जाएगा 51। और आपको क्या निकालना है, आपको लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम निकालना है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम होता है टू बी स्क्वायर, तो B square is 51, two B square by A, A का वैल्यू कितना है, 7 है, ठीक है। ये लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम आ गया, और जो भी लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम है उसमें 21 से मल्टीप्लाई करना है। L is the length of latus rectum, 21 L, तो इसमें मल्टीप्लाइड बाय 21, तो ये निकालना था अपने को। Finally they are asking 21 L, चमक गया ना, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्स इंटू फिफ्टी वन, मतलब basically three zero six is the answer, है ना। फाइनली फाइनल आंसर कितना आएगा, 306, <laughs> ठीक है, दिस इज द आंसर। अरे चमका तो चमक गया होगा, कुछ नहीं करना था आपको, बेसिकली एसेंट्रिसिटी निकालनी थी, और एसेंट्रिसिटी अपनी रैशनल आनी चाहिए, मतलब ऐसा पी बाई क्यू फॉर्म, जैसे टेन बाई सेवन निकाला ना हमने, पी बाई क्यू फॉर्म है, कुछ भी इररैशनल मतलब रूट वाले टर्म्स नहीं आने चाहिए। तो आपको एन का वैल्यू वो भी इवन लेना था आपको, है ना। तो सिंस एन इवन है तो एन प्लस वन हो जाएगा ऑड, और हमें चाहिए परफेक्ट स्क्वायर, तो ऑड वाले परफेक्ट स्क्वायर सारे लिस्ट डाउन कर लो, वहां से एन की वैल्यू, और फिर उसमें भी चेक कर लो कि क्या ऊपर वाला भी रैशनल आ रहा है, तो ऊपर वाला 48 पे आएगा, पहली बार आपकी बात बनेगी, हो सकता है आगे भी बात बन जाए, बट आपको स्मॉलेस्ट बोला था ना, you need to take the smallest value of N. चमक गया, यस। और आगे बढ़ते तो ये अच्छा क्वेश्चन था। ओके नेक्स्ट <coughs> ये वाला ट्राई करो। H is the hyperbola whose foci are given, तो ये फोकाई गिवन, ये तो सिंपल है, एक हाइपरबोला है जिसके फोकाई गिवन है, एसेंट्रिसिटी गिवन है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम पूछा है। ये तो बहुत ही चिंदी है, मतलब आपको ये बोल रहा है कि एक हाइपरबोला है, ठीक है, उसका एक फोकाई है one plus root two comma zero, ठीक है, और दूसरा फोकाई है one minus root two comma zero, ये, ठीक है, ऐसा कुछ हाइपरबोला है। और तो ये डिस्टेंस कितनी होती है, दो फोकाई के बीच की डिस्टेंस कितनी होती है? आप देखो अगर इन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालोगे तो कितनी आएगी, ये है वन प्लस रूट टू, है ना, this is one plus root two, और इसमें से माइनस कर दो वन माइनस रूट टू, तो this is the distance between foci. और डिस्टेंस बिटवीन फोकाई होता है टू ए ई, तो यहाँ पे वन से वन कैंसिल हो जाएगा और टू रूट टू आ गया ना, और ये है टू ए ई, ये भी कैंसिल हो गया, root two equal to A E, और ई का वैल्यू भी गिवन है आपको रूट टू, तो यहाँ से क्लियरली ए का वैल्यू वन आ गया और बी का वैल्यू भी वन ही होगा क्योंकि एसेंट्रिसिटी रूट टू गिवन है ना। सिंस एसेंट्रिसिटी रूट टू गिवन है मतलब ये रेक्टेंगुलर है, और रेक्टेंगुलर है तो ए और बी बराबर ही आएगा, निकालने की जरूरत नहीं, बराबर ही आएगा। और आपको पूछा है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, तो लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम का फॉर्मूला है two B square by A, तो two one square by one, <laughs> ठीक है, सब वन ही है मतलब टू आ जाएगा फाइनल आंसर, ठीक है। सी, ये बहुत सिंपल सवाल है, तो ऐसे कभी-कभी सिंपल वाले भी आ जाते हैं, <laughs> ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, हाँ अब बात करते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ये वाला एक्स वाई, क्योंकि ये आपके सिलेबस में है, टेंजेंट नॉर्मल हट गया बट रेक्टेंगुलर हाइपरबोला तो आ ही सकता है, ठीक है। तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला लेकिन ये वाला है ना, X Y equal to C square, तो ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में क्या स्पेशल है, इसकी कुंडली निकालेंगे, ठीक है, इसमें भी सब कुछ हम पढ़ेंगे। तो इसका जो डायग्राम होता है ना वो ऐसा होता है, X Y equal to C square ऐसा, ठीक है। यहाँ पे आएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट में। <coughs> कभी कभी आपको दे देंगे X Y equal to minus C square, अगर यहाँ पे माइनस लगा दोगे ना तो फिर इधर आएगा और इधर आएगा, सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा अगर ये इक्वेशन है तो माइनस सी स्क्वायर वाला दे देंगे तो ये आएगा डायग्राम, और अगर प्लस सी स्क्वायर है तो फिर ये ये वाला आएगा, फर्स्ट और थर्ड वाला, चमक गया ना। तो this is the diagram, X Y equal to C square का डायग्राम ऐसा बनेगा, ठीक है। ये क्या है, ये ये बेसिकली हाइपरबोला को हाफ हाफ में डिवाइड कर रही है ना, तो ये ऑब्वियसली ट्रांसवर्स एक्सिस है, this is nothing but this is transverse axis, और ये जो उसके परपेंडिकुलर होती है उसी को हम बोलते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस, ठीक है। तो ट्रांसवर्स एक्सिस एक्चुअली होती है y equal to x, transverse axis is y equal to x and conjugate axis is y equal to minus x, या आप y plus x equal to zero ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये कॉन्जुगेट एक्सिस है, ये ट्रांसवर्स एक्सिस है, ये सेंटर ऑफ द हाइपरबोला है जीरो कॉमा जीरो, यहाँ पे वर्टेक्स आएगा। अच्छा वर्टेक्स कितना आएगा आप बता सकते हो?
वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालेंगे? तो ये y इक्वल टू एक्स है और ये x y equal to c square, दोनों को सॉल्व कर लो, है ना। जो कर्व और इस लाइन का इंटरसेक्शन ही तो निकालना, एक है y इक्वल टू एक्स और एक है x y equal to c square, तो आप इन दोनों को सॉल्व कर लो, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ जाएगा, है ना। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना एक बार, तो x square equal to c square आ जाएगा, x इक्वल टू सी और y का वैल्यू भी c, क्योंकि y इक्वल टू एक्स है, तो ये पॉइंट आ जाएगा c कॉमा c, चमक गया ना, c कॉमा c ये आएगा। सिमिलरली ये वाला पॉइंट आ जाएगा minus c comma minus c, again ये भी y इक्वल टू एक्स पर लाई करता है तो ऑब्वियसली y और x तो बराबर ही होगा ना, तो ये c कॉमा c होता है पहला वर्टेक्स और दूसरा वर्टेक्स होता है ये। सिमिलरली अगर आप फोकस निकालोगे ना तो फोकस आता है root two c comma root two c. अब ये आप निकाल सकते हो, मतलब बेसिक, बेसिक वही है कि भाई ये जो डिस्टेंस है वो आपका ए ई होगा, डिस्टेंस से आपको पता चलेगा। ये डिस्टेंस कितना होता है, ये डिस्टेंस होता है सेंटर और फोकस के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है ए ई, तो वहां से आप निकाल सकते हो। बट अगेन मतलब डेरिवेशन जरूरी नहीं है, आप सीधा सीधा याद करो। अगर कोई भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है तो उसका सेंटर क्या है, जीरो कॉमा जीरो, ये ट्रांसवर्स एक्सिस, ये कॉन्जुगेट एक्सिस, ये जो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है वो एसिम्प्टोट है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं एसिम्प्टोट। ये एसिम्प्टोट है, ये भी एसिम्प्टोट है, ठीक है। सिमिलरली फोकस क्या है इसका, एक फोकस यह है, एक फोकस यहाँ पे आएगा, दूसरा जो फोकस आएगा वो आएगा minus root two c comma minus root two c, ये आएगा, ठीक है। दूसरा फोकस, एक डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी, एक डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी, दूसरी डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे आएगी। डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होती है in case of this rectangular hyperbola? Directrix obviously देखो इस लाइन के कॉन्जुगेट एक्सिस के पैरेलल है ना, तो सिंस ये कॉन्जुगेट एक्सिस के पैरेलल है इसकी इक्वेशन ऐसी ही आएगी, this equal to root two c, और यहाँ पे ये वाला होता है x plus y equal to minus root two c, ये आ जाएगी आपकी, मतलब पूरी कुंडली आप लिख लो। तो बेसिकली स्टैंडर्ड इक्वेशन तो ये है, centre zero comma zero, eccentricity obviously rectangular hyperbola है तो रूट टू, ठीक है। ट्रांसवर्स एक्सिस की इक्वेशन, ट्रांसवर्स एक्सिस की इक्वेशन है y इक्वल टू एक्स, ठीक है, y equal to x. Conjugate axis की इक्वेशन है y equal to minus x, ठीक है। इक्वेशन ऑफ एसिम्प्टोट, एसिम्प्टोट एक ये है और एक ये है, x axis y axis, x axis y axis मतलब x equal to zero and y equal to zero, ये उनकी इक्वेशन हो गई, ठीक है। वर्टिसेस, एक वर्टेक्स है c कॉमा c और दूसरा वर्टेक्स है एक c कॉमा c आएगा एंड दूसरा आएगा minus c comma minus c, एक एक फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है। सिमिलरली फोकाई, तो फोकाई होता है root two c comma root two c, ठीक है, और दूसरा वाला, दूसरा वाला minus root two c comma minus, again मतलब एक फर्स्ट क्वाड्रेंट एक थर्ड क्वाड्रेंट, ठीक है। तो ये फोकाई। डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन है x प्लस वाई, डायरेक्ट्रिक्स ये है ना, x plus y equal to plus minus root two c, x plus y This is equal to plus minus, ये डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है, ठीक है। तो ये सब पता होना चाहिए, डायरेक्टली आप लिख पाओ, ये नहीं कि एग्जाम में भी डिराइव करने बैठ गए, इतना टाइम लगेगा तो नहीं हो पाएगा फिर, <laughs> ठीक है। तो सीधा सीधा याद होना चाहिए अपने को, दुनिया भर की कहानी में फंसना ही नहीं है। कुंडली बनाओ और उसको याद करो, चिपकाओ इसको, दीवार पे लगाओ, दो तीन बार पढ़ो, रिवाइज करो, याद करो। याद नहीं है सब बेकार है, मैं आपको बता रहा हूँ, इतना डेरिवेशन आप कर ही नहीं पाओगे एग्जाम में, ठीक है। अल्टीमेटली याद होगा काम आएगा, याद नहीं है तो फिर पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है, <laughs> ठीक है, क्योंकि इतना टाइम थोड़ी लगाओगे यार एग्जाम में। अच्छा, length of transverse axis, length of conjugate axis, length of latus rectum, ये सब सेम होता है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में इन सब का लेंथ होता है two root two C. Basically इसका एक शॉर्टकट बताऊं क्या? शॉर्टकट ये है, मतलब याद करने का भी शॉर्टकट है और वैसे भी शॉर्टकट है। शॉर्टकट ये है कि जो नॉर्मल हाइपरबोला होता है ना, उसमें ए और बी होता है, राइट। और हम यहाँ पे बात कर रहे हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की, तो ऑब्वियसली ए और बी बराबर होंगे। तो ए और बी का वैल्यू आप ले लिया करो रूट टू सी। मतलब ये जो x y equal to C square वाला हाइपरबोला है, उसमें ए और बी का वैल्यू होता है रूट टू सी। आप ऐसे मान लो, हाइपोथेटिकली आप ऐसे मान लो कि ये वैसे तो इसमें ए और बी है ही नहीं, बट हाइपोथेटिकली आप ऐसे मान लो कि ये एक ऐसा हाइपरबोला है जिसमें ए का वैल्यू रूट टू सी है और बी का वैल्यू भी रूट टू सी है। वैसे है नहीं इसमें ए और बी, बट याद करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ एक तरीका, <laughs> ठीक है। तो अब देखो, अब आपके ये सब कुछ फिट बैठेगा। कैसे? ट्रांसवर्स एक्सिस, ट्रांसवर्स एक्सिस क्या होती है? टू ए, तो ये हो गया ना two A, two into A, A का वैल्यू है root two C. Conjugate axis होती है टू बी, है ना, बी का वैल्यू भी यही है रूट टू, यही तो हमने बोला ए और B root two C. Length of latus rectum होता है two B square by A, two B square by A, लेकिन ए और बी तो बराबर है, सिंस ए और बी बराबर है टू बी, टू बी ये, ये भी देखो वही आ गया, तो अल्टीमेटली सब कुछ फिट बैठेगा, <laughs> ठीक है। तो आप ये, ये तीनों का लेंथ सेम होता है इस वाले रेक्टेंगुलर हाइपरबोला में, सबका लेंथ होता है टू रूट टू सी, तो डायरेक्टली आप इसको याद कर सकते हो। पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स ये होते हैं C T comma C by T, मतलब कुछ ऐसा पुट करो जो इक्वेशन में सेटिस्फाई कर जाए। सी टी और C by T, T T cancel हो जाएगा, सी स्क्वायर आ जाएगा। ऑक्सिलरी सर्कल, ऑक्सिलरी सर्कल ऐसा बनेगा ना, यहाँ पे देखो ऑक्सिलरी सर्कल ऐसा बनेगा, यहाँ पे एक सर्कल आपको ड्रॉ करना पड़ेगा। तो इसका रेडियस कितना है भाई? पहले हमने पढ़ा था ना x square plus y square equal to A square, लेकिन अब ए का वैल्यू रूट टू सी है, तो अब ऑक्सिलरी सर्कल सेम शॉर्टकट है हर जगह, <laughs> ठीक है। तो बेसिकली ऑक्सिलरी सर्कल आ जाएगा x square plus y square equal to A square, और ए का वैल्यू ये हुआ है, ये आएगा। और वैसे भी आपको यहां से भी दिख रहा है ये सी कॉमा सी है और ये जीरो कॉमा जीरो है, तो रेडियस कितना आ जाएगा? रेडियस आ जाएगा root two C, distance formula लगा दो ना, सी कॉमा सी और जीरो कॉमा जीरो के बीच में, तो this is root two C.
that is the radius, ठीक है। तो ऑक्सिलरी सर्कल आ गया। डायरेक्टर सर्कल तो वैसे भी डिलीटेड है, बट फिर भी अगर आपको लिखना है तो x square plus y square equal to zero होता है, ठीक है, क्योंकि a square minus b square होता है, है ना, बट ए और बी बराबर है रेक्टेंगुलर में, तो इसीलिए ये आ जाएगा। मतलब in this case you will get point director circle, x square plus y square equal to zero, this is equation of a point. ये सर्कल है but it is a point circle, क्योंकि रेडियस जीरो है ना, जीरो का स्क्वायर, आप ऐसे समझ सकते हो। तो सेंटर इसका जीरो कॉमा जीरो है और रेडियस इसका जीरो है, तो this is nothing but this is a point circle, point director circle आता है। बट खैर ये तो डिलीट हो गया है, तो आपको ज्यादा टेंशन <laughs> नहीं लेना है। तो आई होप कि ये भी क्लियर है, ये क्लियर है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की पूरी कुंडली बताओ, क्लियर है कि नहीं? ठीक है, yes sir, according to the new syllabus circle we है, वी नीड न्यू वीडियो। <laughs> अब न्यू वीडियो नहीं, उसी वीडियो में कुछ आप स्किप कर देना और क्या। जैसे वैसे सर्कल में तो कुछ डिलीट हुआ भी नहीं है, सर्कल में मेरे ख्याल से टेंजेंट आपको पढ़ना है, पैराबोला ellipse hyperbola में डिलीट हुआ है, ठीक है। सर्कल में आपको टेंजेंट लाइन वो सब पढ़ना है, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी वो सब सर्कल में है, आप पढ़ लेना, जो अपडेटेड सिलेबस है उसमें ढंग से पहले पढ़ लो। खाली पैराबोला ellipse hyperbola में जो टेंजेंट है नॉर्मल है ये सब आपका डिलीट हुआ है। सर्कल के केस में अभी भी मेरे ख्याल से वहां पे टेंजेंट मेंशन्ड है, बट फिर भी आप एक बार वहां पे पढ़ लेना। बट जहां तक मुझे पता है tangent in case of circle is there, even condition of tangency ये सब है आपका, है ना, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी सर्कल के केस में है, बट बाकी तीनों के लिए उड़ा दिया। <laughs> ठीक है, ओके। ठीक है, और कोई डाउट है क्या? Anybody has any other doubt? ठीक है, क्या legend still watching their lecture? Oh legend, अपने आप ही लेजेंड। ठीक है, ब्रह्मास्त्र वाले के लिए नेक्स्ट क्या प्लान है? ब्रह्मास्त्र वाले मेरे ख्याल से सभी बच्चे इसमें आ ही चुके हैं ना, मतलब बूस्टर में। फाइन सर, ये हवा हवा में आ, क्या पढ़ रहा हूँ, लोड नहीं लेने, सर्कल स्ट्रेट लाइन ढंग से कर रहा हूँ। नहीं ऐसा मत करो, मतलब देखो एक सवाल की बात है <laughs> और ज़्यादा अब तो देखो, अब तो इतना रिड्यूस कर दिया तब भी तुम लोग ऐसे हवा हवा में पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, पूरा पढ़ना चाहिए और ढंग से पढ़ना चाहिए, अदरवाइज पढ़ना ही नहीं चाहिए। भाई या तो स्किप करो फिर पूरा ही हवा में जाने दो <laughs> और पढ़ रहे हो तो फिर अब ढंग से ही पढ़ लो, क्योंकि अगर मान लो कि जैसे ये ellipse और hyperbola को मिक्स करके कोई सवाल आ गया तो वो आपसे बन जाना चाहिए। तो आज की क्लास का पर्पस ही यही था कि आपको स्टैंडर्ड इक्वेशन, उनकी कुंडली, ये सारी बेसिक बेसिक चीज़ें आपको या तो आपने पढ़ रखा है तो आपको याद आ जाए, या नहीं पढ़ा है तो एक बार आपको पता चल जाए। और इतना ही तो करना है। अब तो लेक्चर भी मतलब काफ़ी छोटे छोटे आएंगे <laughs> क्योंकि रिड्यूस हो गया आपका सिलेबस, राइट। तो डेफिनेटली मतलब अब ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं है, तो कम पढ़ना है तो ढंग से ही पढ़ लो, क्योंकि चार नंबर का सवाल आया तो चार हज़ार रैंक हमारे लिए तो काफ़ी मायने रखता है। मैथ्स का पेपर जहाँ पे आपको पच्चीस में से अगर आप बारह तेरह सवाल भी कर लेते हो तो भी आपकी नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन परसेंटाइल बन जाती है। उसमें से अगर एक सवाल यहाँ से आना है तो क्यों ना मैं इसको ऑब्वियसली ढंग से पढ़ूंगा। भाई मेरे लिए तो ये वन आउट ऑफ ट्वेल्व है, हाँ, बारह सवाल मुझे निकालने हैं कुछ भी करके फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर, और उसमें से अगर मैंने एक छोटा सा चैप्टर दो घंटे में पढ़ लिया, वहाँ से मेरे चार नंबर भी आ गए, तो क्या क्या दिक्कत है, ढंग से ही पढ़ लो। <laughs> ठीक है, यस और नो। तो छोटे चैप्टर्स तो जैसे पहले भी तो आप मैथमेटिकल रीजनिंग को इतना अच्छे से पढ़ के जाते थे ना, क्यों? क्योंकि छोटा चैप्टर है और फिर भी चार नंबर का सवाल आता है। छोटे चैप्टर्स बेटर होते हैं। आप कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ के जाओगे फिर भी आपको चार नंबर या आठ नंबर ही मिलेंगे, इससे बेटर तो यही पढ़ लो अब तो। <laughs> ठीक है, ज्यादा नंबर मिलेंगे कम इनपुट में। तो this is now, now पहले ये बोला जाता था कि conic section is high input low output, but अब ये हो गया लो इनपुट लो आउटपुट, एक ही सवाल आना है और इनपुट भी कम ही है क्योंकि अब एकदम एनसीईआरटी फॉलो हो रहा है हर जगह। ठीक है, चलिए ठीक है ना। तो इसी के साथ हमारा जो पूरा चैप्टर है वो खत्म हो चुका है। एक काम आप डेफिनेटली करना, इसको अच्छे से पढ़ के जाना, और इसकी जो कुंडली वाले जितने भी ये टेबल है ना, ये टेबल आप अपने हिसाब से लिख लेना, और <coughs> इसका जो एक क्या बोलते हैं शॉर्ट नोट्स बना के अपने कहीं दीवार पे चिपका देना, इसको बार बार रिवाइज करना, अदरवाइज भूल जाओगे। मतलब अगर चार दिन बाद पूछूंगा कि इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स बता दो इस वाले hyperbola में, तो आप भूल जाओगे। हॉरिजॉन्टल का वर्टिकल कर दोगे, वर्टिकल का हॉरिजॉन्टल कर दोगे। तो ये गलती नहीं करनी है, बस इतना अगर आपने संभाल लिया ना तो this chapter is practically over. ठीक है, तो बस इतना कर लेना, बाकी तो बस सही चल रहा है, बाकी सब कुछ ठीक है। चलिए तो बाकी अगली क्लास में मिलेंगे, यस, और बस मिलते रहेंगे। आप डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। और कुछ भी अगर है तो डेफिनेटली कमेंट करके बताना। जैसे एक बच्चा बोल रहा था बोर्ड्स के लिए कुछ, तो एक थोड़ा स्पेसिफिक करके मुझे बताओ <laughs> कि क्या लाना है बोर्ड्स के लिए। अगर आप लोग कुछ चाहते हो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे बोर्ड्स में जो मैंने मतलब I think last year या लास्ट टू लास्ट ईयर किया था, वो ये था कि कुछ रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं। जैसे आपके होता है ना बोर्ड एग्जाम में क्या होता है, एक टू मार्कर क्वेश्चन होता है, दो नंबर के आते हैं, एक तीन नंबर के आते हैं, एक चार नंबर के आते हैं। तो तीन नंबर चार नंबर वाले क्वेश्चन ना कुछ कुछ रिपीट होते हैं।
इवन टू मार्क्स में भी रिपीट होते हैं। बोर्ड्स में तो क्या आपको ब्लू प्रिंट भी मिल जाता है कि इस चैप्टर से इतने ही सवाल आने हैं, है ना। तो बोर्ड्स का सब फिक्स होता है <laughs> ऐसा नहीं जेई जैसा नहीं होता कि कहीं से भी कुछ भी आ गया। तो बोर्ड्स का एक ऐसा कुछ हम लोग प्लान कर सकते हैं, लाइक थ्री मार्क क्वेश्चंस लाइन से करा दिए सारे, चार नंबर के करा दिए, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन से चार नंबर के कौन कौन से सवाल एक्सपेक्टेड है, ये तीन नंबर के कौन कौन से एक्सपेक्टेड है, समथिंग लाइक दैट। तो वो आप लोग बताना, बाकी मिलेंगे अगली क्लास में, ठीक है। ओके देन, बाय।